नमस्कार दोस्तों, इस video में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक किलोवाट bijli connection में आप क्या-क्या चला सकते हैं। देखिए, जब आप अपने घर में bijli connection लेते हैं तो जनरली लोग 1 किलोवाट का bijli connection ले लेते हैं, मगर उन्हें पता नहीं होता है कि 1 किलोवाट bijli connection में हम क्या-क्या अपने घर में bijli equipment उपयोग कर सकते हैं। इस video में हम आपको बताएंगे कि अगर आपका 1 किलोवाट का bijli connection है तो आप क्या-क्या विद्युत उपकरण आप अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। और 1 किलोवाट से ज़्यादा bijli connection आपका है, घर में उपयोग हो रहा है bijli equipment, तो ऐसी परिस्थिति में क्या हो सकता है। देखिए, यहाँ पे हमने एक चार्ट ले लिया है और चार्ट में आप देख सकते हैं इक्विपमेंट है आपका पहले वाटर motor एक HP का, जो कि घर में जनरली समरसेबल होता है वो एक HP का motor होता है। उसके बाद पंखा लगा होता है, led बल्ब होगा, tv जनरली हर घर में होता है, fridge, washing machine, cooler, ये सब हम यहाँ पे ले लिए हैं और देखेंगे इसके वजह से कितना फ़र्क पड़ता है आपके वाट में। और जनरली आपका fridge, washing machine नहीं भी हो सकता है। तो देखिए, अगर यहाँ पे मान लेते हैं कि अगर एक वाटर motor है तो वो 746 वाट का होता है। सबसे पहले आपको वाट के बारे में जानना होगा, जो भी इक्विपमेंट है, बिजली का इक्विपमेंट है, उसका वाटेज कितना है, उसका रेटिंग कितना है। पंखा है तो वो 60 वाट का होता है, एक पंखा 60 वाट का होता है। led बल्ब 9 से 10 वाट का होता है, ज़्यादा वाटेज का भी उपलब्ध है, लेकिन जो मिनिमम चलता है वो 10 वाट का होता है, 9 वाट का होता है। tv 100 वाट का होता है, ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी वाट, वाट हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप जब परचेज करते हैं तो उसमें रेटिंग लिखा हुआ होता है। fridge 100 वाट का होता है, washing machine 200 वाट का होता है, COOLER 200 वाट का होता है। उसके अलावा भी अगर इक्विपमेंट है, इलेक्ट्रिक आयरन है, या आप इंडक्शन कुक पॉट रखते हैं, और सपोज कीजिए कि एसी है, तो इस सब का वाटेज अलग-अलग होता है, वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पे देखिए चार्ट है, यहाँ पे हम पहले हम पुट करते हैं। तो यहाँ पे हम 1 पुट किए, एक fan ले लेते हैं, एक led बल्ब ले लेते हैं और एक tv ले लेते हैं। देखिए, इतना इक्विपमेंट अगर हम लेते हैं तो ये 916 वाट हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर हमने एक motor लिया है, वाटर motor समरसेबल, एक पंखा लिया है, एक led बल्ब है और एक tv, इतना को अगर हम जोड़ेंगे तो ये 960 वाट, सॉरी 916 वाट होता है, 916 वाट। अब तो यहाँ पे आप और एक बढ़ा सकते हैं, सपोज कीजिए एक पंखा और बढ़ा देते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 976 वाट हुआ। अब led एक और बढ़ा सकते हैं, दो और बढ़ा सकते हैं हम लोग, तो 986 वाट हुआ। यहाँ पे आप led एक और बढ़ा दीजिए, 3 led कर दीजिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 996 वाट। तो देखिए, 1 किलो वाट में एक हज़ार वाट होता है, एक किलो वाट में एक हज़ार वाट होता है। तो यहाँ पे नौ सौ छियानवे वाट हुआ। तो नौ सौ छियानवे वाट यानी एक किलो वाट से कम ही आपको रखना पड़ेगा या एग्जैक्टली एक किलो वाट रखना पड़ेगा, सौ, एक हज़ार वाट या एक हज़ार वाट से कम। तो यहाँ पे नौ सौ छियानवे वाट यानी मोटा मोटी एक हज़ार वाट के नज़दीक है। तो आप एक हज़ार वाट मोटा मोटी हम लोग आसपास पहुँच गए हैं। तो ऐसी स्थिति में आप देख सकते हैं कि आप एक motor चला सकते हैं, दो पंखा चला सकते हैं, तीन led बल्ब चला सकते हैं और एक tv आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी चार इक्विपमेंट आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सपोज कीजिए कि आपके यहाँ fridge भी है, मान लेते हैं fridge एक पुट करते हैं। आप यहाँ पर जैसे ही हमने एक fridge डाला आपका दस सौ छियानवे वाट चला गया है। दस सौ छियानवे वाट भी आपका एक्सेप्ट हो सकता है एक किलो वाट में, लेकिन ये सॉफ्टवेयर पे डिपेंड है, ये जनरली आपको एक किलो वाट से अधिक में चला जाएगा, क्योंकि इसको जब राउंड अप करेगा तो one point one kilo watt हो जाएगा। सपोज करिए कि हमने एक washing machine भी हम लेते हैं और एक COOLER इस लेते हैं, तो ऐसे स्थिति में आप देख सकते हैं चौदह सौ छियानवे वाट चला गया, यानी लगभग आपका पंद्रह सौ वाट के आसपास है, यानी one point five kilo watt, डेढ़ किलो वाट के आपके पास। तो ऐसी स्थिति में आपको लोड जो है कम से कम दो किलो वाट रखना पड़ेगा। जैसे ही आप एक हज़ार वाट से आगे बढ़ेंगे आपको दो वाट, दो किलो वाट रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप fridge आप हटा दीजिए और यहाँ पे washing machine भी आप नहीं मानिए कि है और COOLER भी नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नौ सौ छियानवे वाट होता है, यानी एक हज़ार वाट, यानी एक किलो वाट। तो आप इस चार्ट से आप समझ सकते हैं कि एक किलो वाट का अगर आपने विद्युत कनेक्शन लिया है तो सिर्फ इतना ही चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और ज़्यादा चीज़ है तो आप लोड आपको बढ़ाना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक और हो सकता है कि हो सकता है कि आपके पास जो है एक HP का motor नहीं है, आपके पास हाफ HP का motor है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, डाटा थोड़ा चेंज करते हैं। आप देखिए, अगर आपके पास हाफ HP का motor है और आप एक half HP motor use कर रहे हैं, दो पंखा यूज कर रहे हैं, led बल्ब तीन यूज कर रहे हैं और एक tv यूज कर रहे हैं, तो आपको सिर्फ छः सौ तेईस वाट हो रहा है। अब यहाँ पे आप fridge भी ऐड करिए, fridge भी ऐड करके देख लेते हैं, और एक washing machine और एक COOLER। अब यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह सौ तेईस वाट चला गया। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे जीरो कर दीजिए COOLER को, तो अब नौ सौ तेईस वाट यहाँ पे हो रहा है। यानी इस केस में अगर हाफ HP का motor है तो आपका, आप जो है एक half HP motor use करते हैं, दो पंखा यहाँ पे और एक बढ़ा देते हैं, fan आप बढ़ा सकते हैं। अगर नौ सौ तिरासी वाट हो गया, आप एक led और बल्ब बढ़ा सकते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नौ सौ तिरानवे वाट। यानी अगर हाफ HP का motor है तो आप एक किलो वाट यानी एक हज़ार वाट के केस में जो है आपका 1 किलोवाट बिजली कनेक्शन रहेगा, तब आप हाफ एच पी का motor यूज़ कर पाएंगे, 3 पंखा यूज़ कर पाएंगे, 4 led बल्ब यूज़ कर पाएंगे, एक tv यूज़ कर पाएंगे, एक fridge भी यूज़ कर पाएंगे और एक washing machine भी आप यूज पर यूज कर पाएंगे। ये आपका केस है जब आपका motor जो है सबमर्सिबल motor, बहुत सारा एक motor होता है जो आपका ज़मीन के ऊपर भी रखा हुआ रहता है, छोटा motor होता है, हाफ HP का motor होता है। तो ऐसे केस में आप जो है अगर हाफ HP का motor है तो आप कई सारे इक्विपमेंट यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से सपोज करिए कि आप COOLER भी आपके पास एक और है, तो ऐसी स्थिति में आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह सौ तिरानवे वाट हो गया। तो इस परिस्थिति में आपको क्या होगा, आपको यहाँ पे लोड बढ़ाना पड़ेगा। तो आप यहाँ से समझ सकते हैं कि किस तरीके से आपका अगर एक HP का motor है और हाफ HP का motor है तो कैसे ये आपका डाटा चेंज हो जाएगा। जैसे ही एक हज़ार वाट से और 1 किलो वाट से अधिक होता है, आप उसको 2 किलो वाट में आपको लोड बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो आपका बिजली विभाग आपको पेनाल्टी जोड़ेगा, फाइन जोड़ेगा इसके लिए।